श्री राम ने अपनी सेना के साथ समुद्र किनारे डेरा डाला। जब इस बात का पता रावण की पत्नी मंदोदरी को पता चला तो वो घबरा गई और उसने रावण को बहुत समझाया, पर वह नहीं समझा और सभा में चला गया। रावण के भाई विभीषण ने भी रावण को सभा में समझाया और सीता माता को सम्मानपूर्वक श्री राम को सौंप देने के लिए कहा। परंतु यह सुनकर रावण क्रोधित हो गया और अपने ही भाई को लात मार दी, जिस कारण विभीषण सीढ़ियों से नीचे आ गिरे। विभीषण ने अपना राज्य छोड़ डाट दिया और वो श्री राम के पास गए। राम ने भी खुशी के साथ उन्हें स्वीकार किया और अपने डेरे में रहने की जगह दी। आखिरी बार श्री राम ने बाली पुत्र अंगद कुमार को भेजा, पर रावण तब भी नहीं माना। अब कर्म फल के सिद्धांत के अनुसार श्री राम और रावण की सेना के बीच भीषण युद्ध आरंभ हुआ। इस युद्ध में लक्ष्मण पर मेघनाद ने शक्तिबाण से प्रहार किया था, जिसके कारण हनुमान जी Sanjeevani बूटी लेने के लिए हिमालय पर्वत गए थे, परंतु वे उस पौधे को पहचान ना सके, जिस कारण वे पूरा हिमालय पर्वत ही उठा लाए। यहां तक कि रावण के भाई Kumbhakarna जैसे महारथी असुर को भी भगवान राम ने अपने बाण से मार डाला था। इस युद्ध में रावण की सेना को श्री राम की सेना परास्त कर देती है और अंत में श्री राम रावण के नाभि में बाण मारकर उसे मार देते हैं। तत्पश्चात श्री राम विभीषण को लंका का राजा बना देते हैं, परंतु राम माता सीता से मिलने से पूर्व उनकी Agni Pariksha लेते हैं। उसके बाद श्री राम, सीता और लक्ष्मण के साथ अपने राज्य चौदह वर्ष के वनवास से लौटते हैं। तदंतर श्री राम को अयोध्या का राजा घोषित किया गया और उनका जीवन खुशियों से बीत रहा था। कुछ समय बाद माता सीता गर्भवती हो जाती हैं, परंतु जब राम लोगों के मुख से बातें सुनते हैं, वह माता सीता को अयोध्या छोड़कर चले जाने को कहते हैं। माता सीता को इस बात से बहुत दुख होता है। महर्षि वाल्मीकि उन्हें अपने आश्रम में आश्रय देते हैं। वहीं माता सीता दो पुत्रों को जन्म देती हैं, जिनका नाम लव और कुश दिया गया। लव और कुश ने महर्षि वाल्मीकि से पूर्ण रामायण का ज्ञान लिया। वे दोनों बालक पराक्रमी और ज्ञानी थे। वहीं दूसरी ओर श्री राम ने चक्रवर्ती सम्राट बनने और अपने पापों से मुक्त होने के लिए Ashwamedha Yagna किया। यह यज्ञ करने का सुझाव उनके छोटे भाई लक्ष्मण ने दिया था। इस यज्ञ में एक घोड़े को स्वच्छंद रूप से छोड़ा जाता था। वह घोड़ा जितना ज्यादा क्षेत्र तक जाता था, उसे राज्य में सम्मिलित कर दिया जाता था। यह यज्ञ पत्नी के बिना नहीं हो सकता था, इसलिए श्री राम ने माता सीता का स्वर्ण मूर्ति भी बनवाया था।